तो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में और इस वीडियो में गाईज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आप सभी लोगों को यूट्यूब के एप्लिकेशन में इस तरीके से प्रॉब्लम आती है यहाँ पे लिखाय रहता है इस तरीके से जब आपते हैं एक अकांट से दूसरे एकांट में यहाँ पे आप जाना चाहते हैं तब इस तरीके से जूब्लम आती है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सौल्व करेंगे वह मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए गाईस वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको इस problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले तो गाईस आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है आपका जो account है वो सुरक्षित है यहाँ पे आपको कोई भी problem नहीं आएगी यह जो problem होती है वो एक internet connection का problem रहता है तो अगर आपके phone में internet connection नहीं है तब ही guys आपको इस तरीके से problem आती है otherwise आपको कोई भी problem नहीं आएगी तो यहाँ पे आपको सबसे पहले setting को open करना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको application वाले option पे जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको manage application पे जाना है और यहाँ पे आपको search bar पे click करना है और guys यहाँ पे आपको search करना है YouTube तो इस तरीके से आपको YouTube लिखना है और उसको open कर लेना है open करने के बाद यहाँ पे आपको एक option आता है restrict data uses का तो आपको यहाँ पे click करना है यहाँ पे click करने के बाद आपको mobile data का option आएगा कुछ इस तरीके से तो आपको इसको enable करना है और ओके कल देना है जैसे ही आप इस तरीके से जो है अपने phone में setting करेंगे तो उसके बाद guys आपकी problem solve हो जाएगी और इसी तरीके से guys आप जो है इस problem को solve कर सकते हैं तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजे और channel को subscribe भी कर लिजे